स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। आज के इस बेहतरीन वीडियो में हम जानेंगे कि घर की वायरिंग को किस तरीके से करना चाहिए, उसमें कौन-कौन सी इंजीनियरिंग का इस्तेमाल होता है, वायरिंग के कौन-कौन से तरीके होते हैं, यानी कितने तरीके की वायरिंग की जाती है, उसमें कौन-कौन सी सेफ्टी डिवाइस को लगाना चाहिए, वायरिंग के कनेक्शन किस तरीके से करना चाहिए। घर की वायरिंग से जुड़े तमाम सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, वो भी इंजीनियरिंग तरीके से। तो आइए बगैर टाइम वेस्ट किए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। आपके घर के बाहर जो पोल यानी खंभे लगे होते हैं उसमें एलटी या एलवी सप्लाई होती है, लो टेंशन या लो वोल्टेज जिसको आप कहते हैं। इनमें चार तार होते हैं जिसमें से तीन फेस के वायर होते हैं और एक न्यूट्रल का तार होता है। फेस के तारों को आर वाई बी और न्यूट्रल के तार को एन से दिखाया जाता है, यानी कि रिप्रेजेंट किया जाता है। लेकिन अगर आप शहर में जाकर के इन्हीं खंभों को देखेंगे तो कहीं-कहीं पर आपको पांच तार मिलेंगे या कहीं-कहीं पर आपको छह तार भी मिल सकते हैं। अगर किसी खंभे पर चार तार से ज़्यादा तार लगे हुए हैं तो उसमें एक तार होता है स्ट्रीट लाइट के लिए, जो कि रोड पर लाइटें लगी होती हैं उनको जलाने का काम करता है, और एक तार होता है अर्थिंग का। क्योंकि शहर में ज़्यादातर खंभे लोहे के होते हैं तो कभी भी कोई तार इनसे टच हो जाए तो लोहे के खंभे में करंट ना आए, वो अर्थिंग तार के जरिए ज़मीन में चला जाए और किसी को करंट ना लगे। चलिए अब इससे आगे बढ़ते हैं। अगर आपने सिंगल फेज की सप्लाई ले रखी है तो इन खंभों से आपके घर में दो तार आते हैं। एक तार तो किसी एक फेज से कनेक्ट होता है और दूसरा तार आपका न्यूट्रल से कनेक्ट होता है। ये केबल खंभे से सीधा आपके घर पर जो मीटर लगा होता है उसमें आकर के कनेक्ट होती है, जिसको सर्विस केबल बोलते हैं। सिंगल फेस मीटर में चार टर्मिनल होते हैं, फेस, न्यूट्रल, न्यूट्रल, फेस। उल्टे हाथ की साइड में जो फेस और न्यूट्रल होता है इसको इनपुट बोलते हैं। इसमें जो खंभे से केबल आ रही है उसको कनेक्ट किया जाता है। और दाहिने साइड का जो फेस और न्यूट्रल का टर्मिनल होता है इसको आउटपुट कहा जाता है। यहाँ पर वो तार कनेक्ट होते हैं जो आपके घर में जाते हैं। आइए अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इंजीनियरिंग को समझते हैं। इन तारों में आप कैसे पहचानेंगे कि कौन सा फेस का तार है और कौन सा न्यूट्रल का? इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में कलर कोडिंग का एक स्टैंडर्ड होता है, जिसमें आर फेस को रेड से, वाई फेस को येलो से, बी फेस को ब्लू से, न्यूट्रल वायर को ब्लैक से और अर्थ वायर को ग्रीन से रिप्रेजेंट किया जाता है, यानी कि दर्शाया जाता है या दिखाया जाता है।
लेकिन जब प्राइवेट इलेक्ट्रीशियन काम करते हैं तो वो कोई भी तार कहीं पर भी कनेक्ट कर देते हैं। तब आप कैसे जानेंगे कि कौन सा फेस का तार है और कौन सा न्यूट्रल का तार है? इसके लिए आपके पास होता है फेस डिटेक्टर, जिसको आप टेस्टर बोलते हैं। टेस्टर फेस तार पर तो जलता है, लेकिन न्यूट्रल तार पर नहीं जलता है। इस तरीके से आप पहचान सकते हैं कि कौन सा फेस का तार है और कौन सा न्यूट्रल का तार है। तो चलिए, मीटर का तो कनेक्शन हो गया, आपके घर के लिए दो तार आ गए। और हाँ, अगर आपको मीटर के बारे में डिटेल में जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल पर वीडियो अपलोड है, वहाँ पर जा कर के उसको देख सकते हैं। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए, मीटर के बाद आपके घर के लिए दो तार आ गए। अब इसमें सबसे पहले आपको क्या लगाना होगा? तो यहाँ पर सबसे पहले हमको लगाना होता है सेफ्टी डिवाइस। सेफ्टी डिवाइस यानी सुरक्षा युक्ति को सबसे पहले लगाने का कारण ये है, मान लीजिए कि आपके घर में कोई शॉर्ट सर्किट हो जाता है या आग लग जाती है आपके घर में, तो आपके घर की सप्लाई ऑटोमेटिकली बंद हो जाए, इसके लिए ही हम सेफ्टी डिवाइस लगाते हैं ताकि नुकसान को कम से कम किया जा सके। सेफ्टी डिवाइस के लिए आप M C B, M C C B, E L C B आदि का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर इसके बारे में भी आपको डिटेल में जानकारी चाहिए तो आप हमको कमेंट करके बता सकते हैं। ध्यान रखें, एमसीबी का इस्तेमाल भी फेस के तार पर किया जाता है। न्यूट्रल के लिए न्यूट्रल लिंक का इस्तेमाल होता है। एमसीबी के कनेक्शन में बहुत ही ज़्यादा ध्यान देने की बात ये होती है कि इसमें ऊपर की साइड इनपुट वायर कनेक्ट होता है, यानी कि जो मीटर से आता है, और नीचे की साइड में आउटपुट वायर कनेक्ट होता है जो आपके घर में आपके इक्विपमेंट के लिए जाएगा। एमसीबी के कनेक्शन को अगर आप उल्टा कर देते हैं तब भी आपके घर की लाइट चलेगी, लेकिन अगर आपके घर में कोई शॉर्ट सर्किट होता है तो आपकी एमसीबी ट्रिप नहीं होगी। एमसीबी कनेक्ट हो जाने के बाद जो आपके दो तार फेस और न्यूट्रल के निकलेंगे वो जाते हैं आपके स्विच बोर्ड पर। मान लीजिए कि इस स्विच बोर्ड से आपको दो बल्ब को कंट्रोल करना है और एक पंखे को कंट्रोल करना है और एक फ्रिज को चलाना है। सॉकेट के लेफ्ट हैंड साइड पर हम ला करके न्यूट्रल वायर को कनेक्ट कर देते हैं और फेस वायर को सारी स्विचों में हम बाईपास कर देते हैं, जैसा कि आपको यहाँ पर दिखाया गया है। अब इन दोनों बल्ब, पंखे और फ्रिज को एक फेस और एक न्यूट्रल वायर चाहिए, तो अब सबको हम एक एक फेस और एक एक न्यूट्रल वायर देंगे। मान लीजिए कि इस स्विच से हमको इस बल्ब को कंट्रोल करना है, यहाँ से एक फेस का तार निकालेंगे और यहाँ से एक न्यूट्रल का तार निकालेंगे और इस बल्ब को ले जा करके हम कनेक्ट कर देंगे।
अब दूसरे बल्ब को इसी तरीके से इस स्विच से एक फेस तार निकालेंगे और यहाँ से एक न्यूट्रल का तार ले जा करके इसको कनेक्ट कर देंगे। पंखे को भी इसी तरीके से इस वाले स्विच से हम पंखे को कनेक्ट करेंगे। अगर रेगुलेटर लगाना है तो आप इसके सीरीज़ में रेगुलेटर भी लगा सकते हैं। अगर आप पंखे के लिए रेगुलेटर लगाना चाहते हैं तो इसी स्विच बोर्ड पर आपको रेगुलेटर भी लगा देना है। वो भी मान लीजिए कि हम यहाँ पर ऊपर आपको दिखा दे रहे हैं कि रेगुलेटर कैसे लगाएंगे। ये लगाया आपने यहाँ से स्विच, स्विच से ले जा कर के रेगुलेटर में दिया, रेगुलेटर से आप पंखे में ले जा कर के फेस वायर दे देंगे और न्यूट्रल वायर आपका यहाँ से एक सीधा वायर चला जाएगा। फ्रिज के लिए आप इसी सॉकेट का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि फ्रिज सॉकेट में ही लगता है। ये फ्रिज आपका किससे ऑन ऑफ होगा? इस वाले स्विच से, क्योंकि इसका कनेक्शन इसी से है। इस तरीके से आपका कनेक्शन कंप्लीट हो जाता है। अब यहाँ पर हम समझते हैं कुछ महत्वपूर्ण इंजीनियरिंग को जो घर की वायरिंग में इस्तेमाल होती है। यहाँ पर हमको सिर्फ दो बल्ब और एक पंखे और एक फ्रीज का ही कनेक्शन करना था, तो इसलिए हमने इसको बहुत ही आसानी से कनेक्ट कर दिया। लेकिन अगर ज़्यादा चीज़ों को कनेक्ट करना होता है तब इसके लिए इंजीनियरिंग का इस्तेमाल करना पड़ता है, तब आप डायरेक्टली ऐसे कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। कौन सी इंजीनियरिंग इस्तेमाल होगी अब समझते हैं। मीटर के बाद एक मेन स्विच बोर्ड लगाना होगा जिससे आपके पूरे घर की सप्लाई कंट्रोल की जा सके। मेन स्विच बोर्ड के बाद आपको एक डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड का इस्तेमाल करना होगा। इसमें डिस्ट्रीब्यूशन के लिए बहुत सारे न्यूट्रल के पॉइंट होते हैं और बहुत सारे फेस के पॉइंट होते हैं। यहाँ से मान लीजिए कि आप डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड के लिए एक फेस एक तार यहाँ से निकाल सकते हैं, एक फेस एक तार यहाँ से निकाल सकते हैं, एक फेस एक तार यहाँ से निकाल सकते हैं। इसी तरीके से कई सारे फेस और न्यूट्रल के तार आप यहाँ से निकाल सकते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड से निकलने वाले एक फेस और एक वायर को आप आसान भाषा में एक सर्किट बोल सकते हैं। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का नियम ये कहता है, डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स से निकलने वाले हर एक सर्किट पर आप अधिकतम 10 पॉइंट पंखे और लाइट के दे सकते हो या 800 वाट दे सकते हो। मान लीजिए कि बल्ब और पंखे आपके हैवी वाट के हैं और 6 पॉइंट मिला करके, यानी 6 बल्ब और पंखे मिला करके ही आपके 800 वाट हो जाते हैं, तो सातवां पॉइंट आप उसमें नहीं दे सकते हैं। इसी तरीके से मान लीजिए कि आप बल्ब की जगह एलईडी इस्तेमाल करते हैं, तो जो कि 4 वाट, 9 वाट, 12 वाट ऐसे की आती हैं, तो 10 पॉइंट मिला करके वो 800 वाट नहीं बन रही हैं, फिर भी आप 11वां पॉइंट उसमें रूल के हिसाब से नहीं दे सकते हैं। इस तरीके से आप डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड से घर में लगे हुए इक्विपमेंट के हिसाब से आप सर्किट निकाल सकते हैं।
इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का एक महत्वपूर्ण नियम ये भी है कि दुनिया में जहाँ कहीं भी वायरिंग होती है, वहाँ पर फेस वायर को हमेशा दाहिनी साइड में रखा जाता है और न्यूट्रल वायर को हमेशा ही बाईं साइड में रखा जाता है। ऐसा क्यों किया जाता है, इसका रीज़न ये है, दुनिया में आपको ज़्यादातर लोग राइट हैंड साइड वाले ही मिलेंगे, लेफ़्ट हैंड साइड वाले लोग बहुत कम मिलेंगे। और शरीर के अंदर जो हार्ट यानी दिल होता है, वो लेफ़्ट हैंड साइड यानी कि उल्टी साइड में होता है। तो अगर किसी व्यक्ति को करंट लगता है, उसके शरीर से होकर के करंट फ्लो होता है, यानी कि शरीर से करंट उसके बहता है, अगर वो हार्ट पर यानी दिल पर पहुंच जाता है तो उसकी मृत्यु होना संभव है। अगर उसके दिल से, अगर किसी व्यक्ति के दिल से करंट का बहाव नहीं होता है तो संभव है कि वो व्यक्ति बच जाएगा। मान लीजिए कि ये व्यक्ति काम कर रहा है और ये दाहिने हाथ से अपने काम कर रहा है, तो अगर इसको करंट लगता है हाथ में, तो ये करंट इसके हाथ से होते हुए शरीर के सीधे हाथ की साइड से होते हुए दाहिने पैर की साइड से ज़मीन में चला जाएगा और इसका जो दिल है, जो हार्ट है, वो बच जाएगा। तो ये व्यक्ति करंट लगने से बच सकता है। लेकिन अगर यही व्यक्ति उल्टे हाथ से काम करता तो करंट जो फ्लो होता, जो करंट बहता, वो उसके दिल से होकर के बहता, तो ज़्यादातर संभव कंडीशन यही थी कि इस व्यक्ति की डेथ हो जाती। अब यहीं पर जान लेते हैं कि वायरिंग के कौन-कौन से प्रकार होते हैं। वायरिंग बहुत तरीके की होती है, जैसे क्लीट वायरिंग हो गई, बैटन वायरिंग हो गई, केसिंग कैपिंग हो गई, कंड्यूट वायरिंग हो गई। इस तरीके की बहुत सारी वायरिंग होती है। लेकिन आज की डेट में ज़्यादातर जो चलन है वो पाइप वायरिंग का यानी कंड्यूट वायरिंग का है। वो ओपन भी हो सकती है और कंसील्ड भी हो सकती है। ओपन में कैसे होती है कि दीवार के ऊपर ही पाइप को सैडल के माध्यम से फिक्स कर दिया जाता है। जो कंसील्ड टाइप की वायरिंग होती है उसमें दीवार के अंदर ही जगह बना करके इन पाइपों को फिक्स किया जाता है और ऊपर से प्लास्टर कर दिया जाता है, तो आपको इसमें ओपन में कुछ भी दिखाई नहीं देता है, सिर्फ स्विच बोर्ड और जो आपके इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट लगे होते हैं, बल्ब, पंखे आदि, वही बाहर दिखाई देते हैं। बाकी चीज़ें सब वायरिंग वगैरह सब अंदर होती है। एक ही वीडियो में बहुत सारी चीज़ों को कवर कर पाना बड़ा मुश्किल होता है। किसी चीज़ के बारे में अगर आप और जानकारी चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए शुक्रिया। जय हिंद।